Hello friends, आज मैं आपको document.traney के बारे में बताऊंगे document.traney होता है document.traney Gfrey में तब call होता है जब हमारा DOM fully loaded हो जाता है DOM का मतलब है DOM का मतलब है कि हमारे page को जो structure है जो हम S.D.M.S. बगरा लिखते हैं से हमारा page का structure हो जो हमारे structure है जब fully loaded हो जाते हैं तब हमारा document.ready call होता है और उसके अंदर जो भी आमने function, flip event, show भी लिखा होता है यह सारा कुछ call हो जाता है बहुत दूसरी तरह window.load तब call होता है जब हमारा DOM तो fully loaded हो ही चुका होता है साथ में बाकी की भी resources like images है, CSS है बहुत सारा भी पूरी तरीके से load हो गया हो तब जाके हमारा window.load call होता है document.ready के लिए एक jumble देखे आपको समझाती है यह एक jumble मैंने पहली वीडियो में दिया आपकी आप देखना चाहे तो आप उसे भी देख सकते है यहां पर मैंने skip tag के अंदर मैंने document.ready call किया है उसके अंदर मैंने उसका click event इसका एक button लिया है मैंने यहां html उसका click event मैंने यहां पे call किया है उसके अंदर मैंने एक alerts मैसीज show कर आया तो इसको एक बार मैं run करके देख लाएती है इह already running stage में यहां पर मैंने क्लिक किया और यहां पर अलर्ट कॉल हो गया अब अगर मैं यहां पर document.tradee ना लिखो तो तब क्या होगा यहां पर अगर मैं यहां पर document.tradee हटा दूपना अगर मैं यहां से document.tradee नहीं है अब क्या होगा जब मारा page load होगा सबसे पहले वो skip load करेगा इसके प्लोट करेगा उसके अंदर click event वो लिखा है उसे call करेगा और फिर जाके वो html call करेगा अब इस case में क्या होगा इस case में हमारा click event call नहीं होगा कोई alert message मुझे नहीं मिला क्यों क्योंकि जब पेज़ लोड हुआ सबसे पहले वहां पर script load हुई कि html तब लोड नहीं हुआ क्योंकि पहले यह लिखा है तो पहले यह लोड होगा तो यहां पर बटन बन उसने सर्च किया कि किसकी आईडिया बटन जब लोड ही नहीं हुआ है तो उसे नहीं मिलेगा यहां पर कि वो किसकी आईडिया है इसलिए एक click event वो अपने हिसाब स करना है कि मैं document.radie के अंदर इसी लिखें वहीं दूसरा तरीका है कि जो मेरा script tag है जो पूरा मेरा script tag है वो है just body का closing bracket होता है उसके just आगे मैं लिखें जिससे पहले html call हो जाए जिससे पहले html call हो जाए फिर उसके बाद जब html लोड हो जाएगा उसके बाद मेरी script run है जब हो html के बाद script run होगी तो उसे यह id मिल जाएगी अब मैं इसे run करके दिखा देते हूं अब मैं click call कर रहे हूं तो जैसे मैं button पी click call कर रहे हूं बहाँ पे मेरा alert message मुझे so हो जा रहा है यह दो तरीक है या तो मैं document.ready के अंदर अपने click events या जो भी मुझे लिखने है वो लिखूं या दूसरा तरीक है कि मैं just body का जो end point हो उससे जस्ट उपा लिखूं Thank you Thank you Thank you Thank you